नमस्ते, मैं हूँ रेणुका। तो आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के वीडियो में मैं आपके लिए एक सब्जी की रेसिपी लेके आई हूँ। तो आज मैं आपको भिंडी और बेसन का इस्तेमाल करके एक बहुत ही मज़ेदार और स्वादिष्ट सब्जी बना के दिखाने वाली हूँ, जिसे आप रोटी, चपाती या सिर्फ राइस के साथ सर्व कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो ये भिंडी और बेसन की सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ आधा किलो भिंडी लिए है। तो ये भिंडी की सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक प्याज को छोटे-छोटे पीसेस में कट करना है। तो यहाँ मैंने एक प्याज को छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। तो उसके बाद हमें एक टमाटो लेना है और उसे भी हमें छोटे-छोटे पीसेस में कट करना है। तो मैंने यहाँ एक टमाटो को छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। फिर उसके बाद हमें एक हरी मिर्च लेनी है और उसे भी हमें छोटे-छोटे पीसेस में कट करना है। तो मैंने यहाँ सिर्फ एक ही हरी मिर्च ली है, तो आप अपने स्वाद के अनुसार यहाँ हरी मिर्च ले सकते हो। फिर इसे भी हमें एकदम छोटे-छोटे पीसेस में कट करना है। तो यहाँ मैंने प्याज, टमाटो और हरी मिर्च को छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। फिर हमें भिंडी लेनी है और इसे भी हमें छोटे-छोटे पीसेस में कट करनी है। तो मैं यहाँ भिंडी को इस डिज़ाइन में कट कर रही हूँ। तो आप चाहो तो इसे गोल-गोल आकार में भी कट कर सकते हो, नहीं तो आप भिंडी को लॉन्ग पीसेस में भी कट कर सकते हो। तो ये देखिए, मैंने भिंडी को इस डिज़ाइन में कट कर लिया है। तो हमें सारे भिंडी को इस डिज़ाइन में कट कर लेना है। तो यहाँ मैंने सारे भिंडी को इस डिज़ाइन में कट कर लिया है। फिर उसके बाद अभी हमें इन भिंडी को फ्राई करना है। तो ये भिंडी फ्राई करने के लिए मैंने गैस पे एक बर्तन रख दिया है। फिर बर्तन थोड़ा गर्म होने के बाद हमें इसमें सारी भिंडी डाल देनी है। फिर हमें इसमें एक चम्मच तेल डालना है। और इस भिंडी को हमें अच्छी तरह से ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। तो अभी ये भिंडी अच्छी तरह से फ्राई हो चुकी है। तो मैं अभी इस भिंडी को एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। फिर उसके बाद हमें ये सब्जी बनाने के लिए इस बर्तन में दो चम्मच तेल डालना है।
फिर तेल थोड़ा गर्म होने के बाद हमें इसमें आधा चम्मच राई डालनी है। फिर उसके बाद हमें इसमें आधा चम्मच जीरा डालना है और इन्हें हमें तेल में फ्राई कर लेना है। फिर जीरा और राई तेल में फ्राई होने के बाद हमें इसमें छः कड़ी पत्ता डालने हैं और इन्हें भी हमें तेल में अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। फिर कड़ी पत्ता तेल में अच्छी तरह से फ्राई होने के बाद हमें इसमें एक बारीक कट किया हुआ प्याज डालना है और इसे भी हमें तेल में अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। फिर प्याज तेल में अच्छी तरह से फ्राई होने के बाद हमें इसमें एक बारीक कट किया हुआ टमाटो डालना है और इसे भी हमें तेल में अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। फिर टमाटो तेल में अच्छी तरह से फ्राई होने के बाद हमें इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालनी है। फिर उसके बाद हमें इसमें एक चम्मच गरम मसाला पाउडर डालना है और इन्हें भी हमें तेल में अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। तो अभी ये सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। फिर हमें इसमें एक बारीक कट की हुई हरी मिर्च डालनी है। तो आप हरी मिर्च अपने स्वाद के अनुसार भी इसमें डाल सकते हो। तो इसे भी हमें तेल में अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। फिर उसके बाद हमें इसमें स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर डालनी है। तो हमने इसमें हरी मिर्च भी डाली हुई है, तो हमें इसमें लाल मिर्च पाउडर ज़्यादा नहीं डालनी है। फिर इसे भी हमें तेल में अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। तो अभी ये सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। फिर उसके बाद हमें इसमें दो चम्मच बेसन डालना है। तो अभी मैंने इसमें दो चम्मच बेसन डाल दिया है। फिर उसके बाद हमें अभी इन सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो अभी ये सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं। फिर उसके बाद हमें इसमें फ्राई की हुई सारी भिंडी डाल देने हैं।
तो आप इस सब्जी में और भी सब्जी ऐड कर सकते हो, जैसे आलू हो या फूल गोभी हो या पत्ता गोभी हो। फिर उसके बाद हमें इसमें स्वाद अनुसार नमक डालना है। फिर उसके बाद हमें इसमें आधा कप बारीक कट की हुई हरी धनिया डालनी है। फिर आखिर में हमें इसमें आधा कप पानी डालना है और इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और इस सब्जी को हमें पाँच मिनट तक अच्छी तरह से पका लेना है। तो अभी ये सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं। तो अभी मैं इसके ऊपर एक प्लेट रख देती हूँ। तो अभी हमें इस सब्जी को पाँच मिनट तक अच्छी तरह से पका लेना है। तो अभी पाँच मिनट हो चुके हैं, तो मैं अभी चेक करती हूँ। तो हमें इस सब्जी को बीच-बीच में चेक करते रहना है, नहीं तो ये नीचे से लग जाएगी। और अगर इसमें पानी कम पड़ जाए तो आप इसमें और भी पानी डाल सकते हो। तो अभी ये सब्जी पक चुकी है और ये बनके तैयार हो चुकी है। तो आप ऐसे ही आसानी से घर में बेसन और भिंडी का इस्तेमाल करके एक स्वादिष्ट और मज़ेदार सब्जी बना सकते हो और आप इसे रोटी, चपाती या सिर्फ राइस के साथ सर्व कर सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नई वीडियो में और एक नई रेसिपी के साथ। तो thanks friends watching my video.